नमस्ते किसान भाइयों तो आज हमारे प्लाट को चार महीना बीस दिन हो गई है, जो अभी आरली का माल है तो ये आरली का माल की साइज़ ऐसी है और जो बाद में सेटिंग हो गया है, इसकी साइज़ अभी जब हरे में है और जो ये जो दिखता है बड़ा वाला, जो अभी अर्ली में सेटिंग है। तो आज हम हमारे प्लाट को चार महीना बीस दिन पूरे हो चुके हैं तो आज हम प्लाट में बेसल डोज डाल रही है, जो आखिरी बेसल डोज डाल रही है। तो आज हम आपको पूरी तरह से बताएँगे कि हमने बेसल डोज कि बेसल डोज में आखिरी क्या क्या डाल रहे हैं और कौन कौन सा कौन कौन सा बेसल डोज डाल रहे हैं, ये हम इस वीडियो में जानेंगे। और इस बेसल डोज जो हम डाल रहे हैं, इसकी कि इससे क्या होगा, जो हमारी साइज़, शाइनिंग और क्वालिटी ये सब बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन होगी और हमको अच्छी तरह से रेट मिलेगा। तो आ, हमारे वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
तो किसान भाई, पहले हमने सरकी पेंट ली है, जो उसे कपासी की पेंट भी बोलते हैं, और उसको ट्रैक्टर के नीचे फैला के उस पर ट्रैक्टर चला के उसको अच्छी तरह से भुरभुरा कर दिया है, ताकि वो ज़्यादा घाटी ना रहे, इसकी वजह से इसको ऐसा किया है। और उसके बाद हमने मूंगफली की खली शेंगदाना पेंट डा, डाली है और उस शेंगदाना पेंट को उसमें अच्छी तरह से मिक्स करके लिया है। शेंगदाना पेंट हमने 300 ग्राम प्रति पेड़ इस तरह से ली है। किसान भाई, हमने यारा मिला कॉम्प्लेक्स यारा कंपनी का लिया है और यारा मिला कॉम्प्लेक्स हमने आ, हर पेड़ को डेढ़ सौ ग्राम यारा मिला कॉम्प्लेक्स लिया है। और उसके साथ ही हमने अकरा बावन जीरो एन पी के अकरा बावन जीरो ये इस उसके साथ भी लिया है। जो हमारे पेड़ को नाइट्रोजन की भी आवश्यकता रहती है, इसके लिए हमने अभी नाइट्रोजन के लिए अकरा टके नाइट्रोजन लिया है और बावन टके फास्फोरस लिया है। और पोटेश हमने पहले ही डाला था, तो पोटेश हम बाद में ड्रिप से देंगे। और उसके ऊपर हमने यारा मिला कॉम्प्लेक्स डाला है, तो यारा मिला कॉम्प्लेक्स हम उसके ऊपर डालकर हमने पूरी तरह से हाथ घुमाया है। और उसके साथ हमने फावड़े से आ, उस पेंट और केमिकल को एक ही जैसे एक एक जो करने के लिए फावड़े पूरी तरह से फावड़ा चलाया है और अच्छी तरीके से हमने उसको मिक्स करके लिया है। और मिक्स करके लेने के बाद हमने उसको हर हर एक पेड़ को एक के जी के हिसाब से हमने ये दो ये सब मिला कर लिया है।
तो किसान भाइयों, ये हमने अभी <laughs> बेसल डोज पूरी तरह से लिया है। तो यह बेसल डोज से हमने हर एक प्लांट को एक के जी के हिसाब से लिया है। जो हमने अभी हमारा तीन सौ का तीन सौ पेड़ है, तो हमने तीन सौ पेड़ के लिए जो हमारे यहाँ सरकी पेंट आती है, जो कपासी की पेंट आती है, वो हमने ली है एक सौ बीस के जी। और जो हम इसको बोलते हैं खपरी पेंट, जो हमारी शेंगदाना अभी शेंगदाना पेंट आती है, ये हमने सौ के जी ली है। और हमने यारा मिला इसमें मिक्स किया है, जो यारा मिला है वो सौ के जी इस्तेमाल ही पन्नास के जी इस्तेमाल किया है और उसके साथ में हमने अकरा बावन जीरो ये पन्नास के जी इस्तेमाल इस्तेमाल किया है। तो इस सब का बेसल डोज हम डाल रहे हैं। तो इस देखो ये हमने अभी पाँच सौ ग्राम का वजन किया है। तो अभी हमारी ये इन लाइन है, तो इस साइड में हम पाँच सौ डालेंगे और उस साइड में हम पाँच सौ डालेंगे। तो अभी पहले हम इस साइड में पाँच सौ डालेंगे। तो देखो यहाँ से जो इन लाइन है, इन लाइन में जो पानी पानी पड़ने का एरिया है, इसमें पूरी तरह से हमने ये ऐसा हमको फैला के डालना है, जो ताकि हर एक जगह हर एक दाना अलग अलग पड़े। तो हमने इस साइड में तो डाला है, तो हम अभी उस साइड में जाएंगे। तो उस साइड में हमारी हमारा ड्रिपर है, तो इस साइड में हमारे ड्रिपर में हम डालेंगे। तो देखो इस साइड में ड्रिपर की जगह ड्रिपर है, तो ड्रिपर में की जगह हम ऐसा ड्रिपर की जगह डालेंगे। इस साइड में हमने ऐसा और यहाँ साइड में तो हमने किसान में देखो इस साइड में ऐसा पहले के ऐसे पूरी तरह से डाला है। तो इससे क्या होगा, जो हमारी अभी ये पेंट डाल रही है, जो ये, ये दोनों पेंट, इस दोनों पेंट से क्या होगा, हमारे यहाँ माइक्रोबियल एक्टिविटी बहुत अच्छी तरीके से चलेगी, यानी कि हमारे यहाँ केचुए आएंगे, जीवाणु की संख्या बहुत अच्छी तरीके से ग्रो ग्रो होगी। तो इसकी वजह से जो हमारे प्लांट को न्यूट्रिएंट अवेलेबिलिटी ज़्यादा रहेगी और हमारी रूट डैमेज नहीं होगी और रूट अच्छी तरीके से चलेगी। तो आ, आ, देखो इस साइड में देखो यहाँ पर इतना फल लगा है तो साइज़ कैसी है, तो साइज़ बहुत अच्छी रहेगी, क्वालिटी बहुत अच्छी रहेगी।
तो किसान भाई हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंचे। धन्यवाद किसान भाइयों।